Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको Job Safety Analysis बताऊंगी welding work के ऊपर कि जब भी आप welding work करते हैं तो आपको किस तरीके की Job Safety Analysis करनी ज़रूरी होती है और किस तरीके के बॉडी प्रोटेक्शन आपको यूज़ करने होते हैं, पीपीईज आपको पहननी होती है जिसकी वजह से welding करते वक्त आपकी बॉडी को कोई हार्म ना हो। ठीक है, तो ये सब क्या है, जब हम एनालाइज करेंगे कि मतलब welding करते वक्त क्या-क्या किस तरीके की रिस्क हो सकती है, किस तरीके का हैजार्ड हो सकता है, तभी हम उसके प्रिवेंशन दे पाएंगे ना। तो प्रिवेंशन देने के लिए हम पहले ऑब्जर्व करेंगे, एनालाइज करेंगे कि वहाँ जो भी काम हो रहा है उसमें कितना रिस्क है, कितने हैजार्ड हैं। तो इसीलिए JSA करना welding work के लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो ये कैसे किया जाएगा ये सब मैं आपको बताऊंगी। अब देखिए, जब भी वर्क कर रहे हैं हम welding के लिए तो हम कैसे सेफ्टी मेंटेन रखेंगे। तो सबसे पहले हम वर्क परमिट लेंगे उस काम को करने का, तो जो कि को कौन दिलाएगा, JSA दिलाएगा। जब JSA हम करेंगे तभी तो वर्क परमिट मिल पाएगा ना, तो वर्क परमिट मिलेगा। ठीक है, वर्क परमिट होना चाहिए हमें उस पर्टिकुलर वर्क को करने के लिए। उसके बाद वहाँ पे जहाँ भी हम welding कर रहे हैं वहाँ पर कोई भी फ्लेमेबल सब्सटेंस नहीं होना चाहिए। ठीक है, कोई भी काम हम स्टार्ट कर रहे हैं तो हमें अपने आसपास का एरिया देख लेना है कि ऐसा तो नहीं कोई फ्लेमेबल, अ, हज़ार्ड हो जाए वहाँ पे, कोई ऐसा सब्सटेंस या ऐसा कोई मटेरियल रखा हो जो फ्लेमेबल हो और आप welding कर रहे हो, अचानक से स्पार्क जनरेट होने के कारण उसमें ब्लास्ट हो जाए, क्योंकि जो उसमें से रेज निकलती हैं welding करने पर वो बहुत ही हार्मफुल होती हैं, इनफैक्ट उन्हें देखना भी नहीं चाहिए। ठीक है, और कोई भी ऐसा कंबस्टेबल गैस यूज़ करनी है, ऐसा सेंसर यूज़ करना है, जब भी आप कोई भी फ्लेम गैस यूज़ कर रहे हैं जो भी welding के लिए, तब ऐसी चीज़ यूज़ करनी है जो क्या है कम से कम उसमें ख़तरा हो। ठीक है, जो भी आप वर्क कर रहे हैं, फ्लेम वर्क कर रहे हैं, फ्लोरिंग कर रहे हैं या फिर कुछ वुड का काम कर रहे हैं या कुछ भी ऐसी चीज़ पर welding कर रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना होगा कि वहाँ आग ना लगने पाए। ठीक है, आप अब जो भी आप काम कर रहे हैं, ठीक है, अब अपने आप को भी तो आपको सेफ रखना है ना, तो जो भी वहाँ से स्पार्क निकलती हैं welding करते वक्त तो आपको उसका ध्यान रखना होगा। आप खुद पूरे प्रोटेक्टेड होने चाहिए कि कोई भी स्पार्क जो है वो आपके ऊपर ना आए। ठीक है, उसके बाद कि हमें इसका ध्यान रखना होगा कि जो आपका एरिया है वो फ्री होना चाहिए किसी भी ऐसे हज़ार्डियस सब्सटेंस से, कोई भी ऐसा सामान नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से आग पकड़ ले। ठीक है, और अपने पास जहाँ पे आप welding कर रहे हैं उसके आसपास एक एक्सटिंग्विशर होना चाहिए, जिससे कि अगर इन केस आग लगना शुरू भी होती है तो आप तुरंत उसे ऑपरेट करके जो जहाँ भी आग लगना शुरू हो रही है उस पर अप्लाई कर दे तो आग लगने ना पाए। तो इस तरीके से आपको welding करने पर छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहले आप जहाँ भी वर्क कर रहे हो वो नीट एंड क्लीन एरिया होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं हो कि वहाँ सामान आसपास बिखरा पड़ा है और आप welding कर रहे हैं। केयरफुल रहना चाहिए जब भी आप welding कर रहे हैं, पूरा टेंशन welding करते वक्त बिल्कुल सही रहना चाहिए। ऐसा ना हो आप welding कर रहे हो, बातें कर रहे हैं, तो इससे क्या है, एक्सीडेंट हो सकता है। तो ऐसी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और JSA आपको ये करवाता है कि जो भी चीज़ आप यूज़ करने वाले हैं तो वो सारे इंस्पेक्ट करके, इंस्पेक्शन करके वो काम में आप ले सकते हैं। Welding का वर्क कैसे होगा इसके स्टेप्स बनाता है, ठीक है। अब देखिए जब भी आप welding कर रहे हैं आपको इस तरीके के पीपीई पहनने होंगे, ठीक है। जैसे कि फ्लेम प्रूफ कैप होना चाहिए आपके पास, ठीक है, बटन्ड कॉलर होना चाहिए, ठीक है, हेलमेट होना चाहिए आपके पास फिल्टर लेंस का, जिससे कि कोई भी स्पार्क जनरेट जो होती हैं वहाँ से वो आपकी आंखों में ना पड़े, ठीक है। फायर असिस्टिंग क्लोथ्स होना चाहिए कि जो आग ना पकड़े उस टाइप के क्लोथ्स आप पहने, सेफ्टी शूज़ आप पहने हो, ठीक है। फायर ग्लव्स ऐसे होना चाहिए जो आग ना पकड़े, ठीक है। ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी होता है। फुल स्लीव्स क्लॉथ्स आपको पहनने होंगे ताकि कोई भी स्पार्क आपके हाथों पर ना जाए, और क्लॉथ्स ऐसे होने चाहिए कि जो आग ना पकड़े, ठीक है। आई शील्ड आपको पहननी होगी, ठीक है। और आपको जो भी बॉडी प्रोटेक्शन है वो आपको लेना बहुत ज़रूरी होता है। जिस तरीके का ये मास्क, उसने लेंस तो लगा के रखा है, ये देखिए उसने सेफ्टी शील्ड लगा रखी है आईज़ पे, आई सेफ्टी शील्ड उसने लगा रखी है, पर उसके बाद भी उसके पास एक, एक मास्क और है जिसे hand hand held helmet with filter lens बोला गया है। तो इस तरीके के प्रोटेक्शन आपको लेने होंगे अगर आप कोई भी welding वर्क कर रहे हैं तो, ठीक है। क्योंकि जो भी वहाँ से fumes निकलती हैं, जो भी स्पार्क जनरेट होते हैं, लाइट जो निकलती है welding करते वक्त, वो बहुत ही हार्मफुल होती है आपकी आईज़ के लिए, और अगर वो आपके इन केस बॉडी पर लग जाती है तो बॉडी के लिए भी। तो आपको ये देखना होगा कि आप जो भी चीज़ पहन रहे हैं सबसे पहले तो वो ऐसी चीज़ हो, ऐसा क्लॉथ हो मतलब कि आग ना पकड़े। देखिए इस पिक्चर में भी यही बताया गया है कि कभी भी जो स्पार्क निकल रही है उसको ना देखें, वो जो लाइट रहती है वो माइंड माइट भी आपको ब्लाइंड भी कर सकती है, अंधा भी कर सकती है। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना होगा, जो भी वेल्डर रहता है वो हमेशा आई प्रोटेक्शन यूज़ करके ही welding करना शुरू करता है, साथ ही और भी जो पीपीज़ रहते हैं वो सारे वेयर करके, ठीक है। तो वेयर प्रॉपर आई प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है इसमें, क्योंकि जो भी लाइट रहती है वो, वो बहुत ही हार्मफुल रहती है, ठीक है। तो welding करते वक्त आपको इन सारी चीज़ों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है, और ये सारी चीज़ें JSA में मेंटेन कर दी जाती हैं, बता दी जाती हैं कि आप अगर ये वाला वर्क करने जा रहे हैं तो आपको इस तरीके से काम करना होगा, तभी वो आपको वर्क परमिट मिलता है, ठीक है। Job Safety Analysis इसीलिए की जाती है कि कोई भी इंसान वहाँ जो वर्क करने जाएगा आप, तो उसको कोई हार्म ना होने पाए।
तो इस तरीके से अगर welding की जाती है, क्योंकि वो भी एक पार्ट ऑफ जॉब है, काम में आती है, welding करना पड़ती है जगह जगह पर। तो इस तरीके से अगर आप welding करते हैं तो आपकी बॉडी को भी कोई हार्म नहीं होगा, ना ही कोई एक्सीडेंट हो पाएगा। अगर हम सारी चीज़ें चेक करने के बाद काम करना शुरू करते हैं तो ऐसा कुछ नहीं होगा। इसीलिए Job Safety Analysis किया जाता है कि जो भी काम है उसको पहले एनालाइज कर लो कि इस काम को हम इस तरीके से करेंगे तो कोई एक्सीडेंट नहीं होगा, ठीक है। और अगर हम किसी भी काम को ऐसे ही करने लग जाएं बिना एनालिसिस किए तो क्या होगा, एक्सीडेंट हो सकते हैं। तो इसीलिए ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि JSA करने के बाद हम कोई भी वर्क शुरू करें, ठीक है। JSA करने के बाद हमें वर्क परमिट मिल जाएगा। वर्क परमिट का मतलब ये होता है जो भी आप इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल अच्छी कंडीशन में है, एरिया जो है वो वर्क करने के लिए अभी सेफ़ है, तो आप काम कर सकते हैं। तो JSA के बाद आपको वर्क परमिट मिलता है, then आप उसके बाद काम शुरू कर सकते हैं। तो आज ही मैंने आपको सेफ्टी एट welding बताई, welding वर्क पर आप कैसे सेफ्टी रख सकते हैं, ठीक है। So thank you.